10,200 has to be divided between a, b, c so that a gets 2 by 3, b gets 1 by 4, sorry, b gets, what b gets and b gets 1 by 4 of what c gets, how much does c get over a, देखिए, मैं कैसे करूँगा इसको, c को मैं लोगा 12, b कितना हो जाएगा मेरा 3, और 2 3rd हो गया, यह हो गया 2, आप देखना है, यहां पर क्या दिया हुआ है, यहां पर दिया हुआ है, total value 10,200, 235 and 12, 17, 17 जो है आपका करिस्पॉंड कर रहा है, 10,200 को, पूछ कहा रहा है मुझ much more does c get over a, c or a में difference कितना है sir, 12 minus 2 कितना है 10 का, 17 अगर 10,200 है तो आपका 1 कितना होगा, 1 आपका हो जाएगा 600, तो आपका 10 कितना होगा, 6000, ऐसे करना है, है ना, तो इस question में देखिए, यह ability कि मैं रेशियो जल्दी कैसे लिखूंगा, यही decide करता है कि आपका answer कितना ते जाए है, मुझे decimal values ना मिलें, तभी आप quickly कर पाऊ गया, यह mentally possible था sir, c को 12 लिया, b कितना होगा 3, और 2 by 3 कितना होगा 2, तो 2, 3, 12, 17, 17, 10,200 होगा, 1 कितना होगा, 600, 10 कितना होगा, 6000, इतना असान था बलता,